गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स बच्चों, आज हम मैथ्स में करेंगे fill in the blanks fill in the blanks क्या है? ये प्लस के मैंने कुछ क्वेश्चंस दिए हैं आपको। तो जैसे कि अभी यहाँ पर आ, ये पहला वाला क्वेश्चन है कि भाई 14 को क्या ऐड करेंगे कि हमें आंसर मिलेगा 16 तो हमें क्या करना है? हम कुछ नहीं हम इसमें सिंपल इसकी टेक्निक है कि हम जो हमारे पास ये वाला आंसर है उसको हम माइनस करेंगे जो कि यहाँ पर हमें नंबर दिया हुआ है। तो हम करेंगे हम 16 को माइनस करेंगे फोर सॉरी फोर्टीन तो वो आ गया सिक्स में से फोर माइनस किया तो वो आ गया टू वन में से वन तो ज़ीरो हो गया टू। अगर हम फोर्टीन को टू ऐड करेंगे, अगर हम ये क्रॉस चेक करेंगे कि फोर्टीन को अगर हम ऐड करेंगे टू, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, आ गया सिक्सटीन तो मिल गया ना हमें सिक्सटीन। तो सिंपल सी इसकी टेक्निक है कि ये क्रॉस चेक करने के लिए है। तो सिंपल सी इसकी टेक्निक है कि जो हमें आंसर होगा, आंसर को हम माइनस आंसर माइनस करेंगे जो एक नंबर दिया गया है। दूसरा नंबर हमें निकालना है तो जो एक नंबर हमें दिया गया है तो उसको हम माइनस करेंगे, आंसर में से उसको हम माइनस करेंगे तो जो नंबर आएगा उसको प्लस करेंगे इसके साथ तो हमें आंसर मिल जाएगा, जैसे कि मैंने आपको भी क्रॉस चेक में दिखाया, ठीक है। अब जैसे ये टेन प्लस थ्री है तो ये तो सिंपल है, ठीक है, ये आप कर सकते हैं, टेन प्लस थ्री आप बता सकते हैं। अब जैसे ट्वेंटी फोर प्लस क्या आएगा कि हमें ट्वेंटी एट मिले, तो सिंपल वही टेक्निक करेंगे, ट्वेंटी एट में से माइनस करेंगे ट्वेंटी फोर, जो वहाँ आंसर मिलेगा वो हम यहाँ पर लिखेंगे। अब यहाँ पर है, अब यहाँ पर हमें पहला वाला नंबर मिसिंग है कि ऐसा कौन सा नंबर हम प्लस करें फाइव को कि हमें ट्वेंटी मिले। तो हम क्या करेंगे, हम इस ट्वेंटी में से इस फाइव को माइनस करेंगे तो हमें जो नंबर चाहिए वो मिल जाएगा। अब जैसे थर्टी वन आंसर में है थर्टी फोर, तो थर्टी फोर को माइनस करेंगे थर्टी वन, जो उधर हमें जवाब मिलेगा वो हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। अब ऐसे ही फोर्टी को माइनस करेंगे थर्टी सेवन, जो नंबर हमें यहाँ पर चाहिए वो हमें मिल जाएगा। अब नाइनटीन प्लस फोर ये तो सिंपल है, आ जाएगा आपको। सिक्सटीन प्लस थ्री ये भी सिंपल है, आ जाएगा। अब यहाँ पर है, अब सिंपल वही टेक्निक, थर्टी टू में से ये फोर माइनस करेंगे जो आएगा वो हम यहाँ पर लिखेंगे। ऐसे ही फिफ्टी में से माइनस करेंगे सेवन, जो नंबर हमें मिलेगा वो यहाँ पर लिखेंगे।
ऐसे 83 में से माइनस करेंगे ये 10 तो जो नंबर वहाँ मिलेगा वो हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है? ऐसे 55 प्लस एट वो तो पता है आपको 39 प्लस सेवन वो भी पता है 44 प्लस नाइन वो भी आ जाएगा, ठीक है? तो अब ये जो ये नंबर है, ये एक टेक्निक होती है कि भाई इसमें कुछ नहीं करना है कि जो हमारे पास दो नंबर को प्लस करके जो हमारे पास आंसर मिलता है, अगर हम, हमें जैसे ये नंबर मिसिंग है, हमारे पास दिया गया है कि ये दो नंबर जोड़ के भाई हमें ये आंसर मिलेगा, ठीक है? अब आंसर भी दिया गया है हमारे पास, एक नंबर भी दिया गया है तो कुछ नहीं करना है हमें, जो ये दो नंबर को जोड़ के जो हमें आंसर मिला है उसमें से हम माइनस करेंगे जो नंबर दिया गया है, वो माइनस करेंगे जो वहाँ पर माइनस करके जो हमारे पास जवाब मिलेगा वो हम ये खाली जगह पे लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर मैंने किया कि भाई हमारे पास 14 दिया गया था एक नंबर, उसको जो ऐड करना था जिससे कि हमें ये नंबर मिल जाता वो हमारे पास नहीं था, तो इसलिए हमने क्या किया, हमने कुछ नहीं किया, जो नंबर हमें मिल जाता, दो नंबर्स को ऐड करके जो नंबर हमें मिल जाता वो था हमारे पास और एक नंबर भी था, तो हमने जो नंबर दिया था, जो दो नंबर्स को ऐड करके जो हमें मिल जाता नंबर वो है हमारे पास और एक नंबर है, दूसरा नंबर हमें निकालना है, तो इसको हम इसमें से माइनस करेंगे जो मैंने यहाँ पर किया, तो टू आया, टू आया, तो अब हमें हम कंफर्म करना है कि भैया आंसर सही मिलेगा क्या हमें कि नहीं, तो इसलिए हमने फोर्टीन को टू के साथ प्लस किया तो हमें सिक्सटीन ही मिला। That means कि अगर हम ये टेक्निक अपनाएंगे तो हमें आंसर सही मिलेगा। तो हमें कुछ नहीं करना है, जो नंबर हमें आ, दो नंबर को जोड़ के जो नंबर मिला है उसमें से हम एक नंबर माइनस करेंगे, जो उधर आंसर मिलेगा वो हमें खाली जगह पे लिखना है। बाकी जो सिंपल प्लस के हैं वो तो आपको आएंगे ही, ठीक है बच्चों। तो सिंपल टेक्निक है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप प्रैक्टिस करिए। इन केस आपको नहीं आया, नहीं आ, कर सके आप ये सवाल, तो मुझे व्हाट्सएप पे आप मैसेज कर देना, तो मैं आपको ये करके दिखाऊंगी, ठीक है बच्चों। आदाब, take care, stay home, stay safe.